हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपीएससी क्वेश्चन रिपीट करता है या नहीं। कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि यूपीएससी में एक बार जो क्वेश्चन पूछ दिया गया वो दोबारा कभी पूछा नहीं जा सकता और न कभी दोबारा उसको पूछा जाता है यूपीएससी के द्वारा। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है और ये बहुत ही गलत धारणा जो है कि लोगों के बीच में है कि यूपीएससी क्वेश्चन रिपीट नहीं करती है। आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि 2021 का एग्ज़ाम, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि 10 अक्टूबर को जो यूपीएससी का 2021 का pre का एग्ज़ाम हो चुका है, उसमें लगभग यूपीएससी के द्वारा आ, मेरे को तो सात छः से सात क्वेश्चन, लगभग छः से सात क्वेश्चन ऐसे मिले जिन्होंने, जो कि यूपीएससी के द्वारा पिछले एग्ज़ाम में पूछे जा चुके थे, upsc के ही पिछले एग्ज़ाम में पूछे जा चुके थे और इस बार भी उस क्वेश्चन को रिपीट किया गया यूपीएससी के द्वारा। तो उस क्वेश्चन को हम देखेंगे कि कौन-कौन से ऐसे क्वेश्चन थे जो पिछली बार भी पूछे जा चुके हैं और इस बार भी पूछे गए हैं। और कुछ क्वेश्चंस तो ऐसे थे जो 2020 में भी पूछा गया जिनको, और फिर जो 2021 में भी पूछे गए। तो इसलिए आप लोगों से मेरा कहना ये है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर किसी भी एग्जाम के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर बहुत ही मायने रखते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। और मेरे वीडियो बनाने का मतलब ये नहीं है कि 2021 में ही केवल रिपीट हुआ है तो इसलिए अब वीडियो बनेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आप लोग कहेंगे तो, या आप लोग देखिएगा खुद, 2019 में भी क्वेश्चन रिपीट हुआ था, 2018 में भी रिपीट हुआ था, 2017 में भी रिपीट हुआ था। तो एक दो क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन, इस बार क्वेश्चन की संख्या बस ज़्यादा है, अंतर इतना ही है। तो क्वेश्चन रिपीट होते हैं और इसलिए प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करना कितना इंपॉर्टेंट है ये जो है कि 2021 के पेपर को देखने से पता चल जाता है। जैसे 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 कि किसी की व्यक्ति का या किसी स्टूडेंट का दो नंबर से जब फाइनल सिलेक्शन रुक जाता है, तो ऐसे में अगर उस व्यक्ति को जैसे pre में बहुत लोग जो है कि एक दो नंबर से रह जाते हैं या पाँच नंबर दस नंबर से रह जाते हैं, अगर जो बंदे ने 2000 या प्रीवियस ईयर पेपर को लगाए रखा होगा या लगा के गया होगा 2021 में, तो उसको मिनिमम मैं बता रहा हूँ कि 10 नंबर का एज मिला होगा बाकी लोगों से। तो मिनिमम है 10 नंबर, मिनिमम 10 या 12 नंबर का एज मिलेगा 2021 के एग्जाम में। तो दो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर कितने इंपॉर्टेंट है इस वीडियो के माध्यम से पता चलेगा। तो ठीक है, तो शुरू करते हैं। आ, कितने क्वेश्चन रिपीट हुए, रिपीटेड क्वेश्चन 2021 के पेपर से। ठीक है, शुरू करते हैं।
ठीक है दोस्तों, तो शुरू करते हैं रिपीटेड क्वेश्चन UPSC में। देखिए दो सेट ए 2019 क्वेश्चन नंबर 90, किसी अर्थव्यवस्था में मुद्रा गुणक यानी कि मनी मनी मल्टीप्लायर निम्नलिखित में से किस एक के साथ बढ़ता है? ठीक है, तो ऑप्शन ए था आरक्षित नकदी अनुपात में वृद्धि, जनता की बैंकिंग आदतों में वृद्धि, सांविधिक नकदी अनुपात में वृद्धि, देश की जनसंख्या में वृद्धि। तो ये आपका पूछा हुआ है 2019 में क्वेश्चन नंबर 90 सेट ए से। ठीक है, अब हम आते हैं 2020 वाले पे। तो 2021 के, तो 2021 का जो pre जो 10 अक्टूबर को अभी हुआ वो सेट ए क्वेश्चन नंबर 11 फिर से रिपीटेड क्वेश्चन, मुद्रा गुणक। ठीक है, मुद्रा गुणक में वृद्धि, सारे ऑप्शन भी आपके वैसे ही हैं। हम आंसर नहीं बता रहे हैं, हम बस ये बता रहे हैं कि UPSC ने कौन से कौन से क्वेश्चंस को रिपीट किया है। ठीक है, तो इस तरह से फिर बैंकों में आरक्षित नकदी निधि अनुपात में वृद्धि, बैंकों के सांविधिक चल निधि अनुपात में वृद्धि, लोगों की बैंकिंग आदतों में वृद्धि, देश की जनसंख्या में वृद्धि। मतलब UPSC ने सेम और सेम ऑप्शन को भी उसी तरह से रख दिया। ठीक है, फिर नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट आता है आपका निजता के अधिकार, राइट टू प्राइवेसी। अब देखिए ये सबको पता होगा कि right to privacy Puttaswamy case में जो है कि सुप्रीम कोर्ट ने आ, इसको जो है कि फंडामेंटल राइट माना आर्टिकल 21 के तहत, और उसी समय जो है कि ये 2019 में हुआ था शायद 2018 या 19 में, तो उस समय ये क्वेश्चन आया होता। तो सेट ए से 2018 से ये क्वेश्चन आ चुका है और यहाँ क्वेश्चन इस प्रकार था कि निजता के अधिकार को जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्भूत भाग के रूप में संरक्षित किया जाता है। भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किससे उपर्युक्त कथन सही एवं समुचित ढंग से अर्थित होता है? तो अनुच्छेद 14 एवं संविधान के बयालीसवें संशोधन के अधीन उपबंध, अनुच्छेद 17 एवं भाग 4 में दिए राज्य की नीति के निदेशक तत्व, अनुच्छेद 21 एवं भाग 3 में गारंटी की गई स्वतंत्रताएं और अनुच्छेद 24 एवं संविधान के चौवालीसवें संशोधन के अधीन उपबंध। अब ये 2018 में क्वेश्चन पूछा जा चुका है और फिर दोबारा 2021 में इन्होंने पूछा है कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत निजता का अधिकार संरक्षित है? तो अनुच्छेद 15, 19, 21, 29। ठीक है, तो ये क्वेश्चन रिपीट हुआ। फिर हम चलते हैं आगे। अब देखिए एक क्वेश्चन यहाँ हम देखेंगे कि भारतीय राज्य व्यवस्था में निम्नलिखित में से कौन सी अनिवार्य विशेषता है जो यह दर्शाती है कि उसका स्वरूप संघीय है। तो संघीय व्यवस्था के स्वरूप को दर्शाने वाली कौन से जो है कि आ, कारक हैं? तो क्वेश्चन नंबर एट्टी सिक्स जो है कि, और ये पूछा हुआ है 2021 में। तो न्यायपालिका की स्वतंत्र, स्वतंत्रता सुरक्षित है। संघ की विधायिका में संगठक इकाइयों के निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल में क्षेत्रीय परिपाटियों के निर्वाचित प्रतिनिधि हो सकते हैं और मूल अधिकार न्यायालयों द्वारा प्रवर्तनीय हैं। तो ये पूछा हुआ है आपका 2021 में, और इसी क्वेश्चन को उन्नीस सौ चौरानवे में भी पूछा गया था UPSC के द्वारा। तो I S pre उन्नीस सौ चौरानवे में भी, और ये थोड़ा सा आ, मतलब डायरेक्ट क्वेश्चन था कि निम्नलिखित में से किन विनिर्धारित होता है कि भारत का संविधान परिसंघीय है। तो यहाँ परिसंघीय है और यहाँ भी स्वरूप संघीय है, ठीक है। तो बात एक ही है। तो संविधान लिखित और अनम्य है, न्यायपालिका स्वतंत्र है, और इसके भी क्वेश्चन में ऑप्शन में देखेंगे तो न्यायपालिका की स्वतंत्रता, और यहाँ भी है न्यायपालिका की स्वतंत्रता, अवशिष्ट शक्तियों का केंद्र में निहित होना और केंद्र और राज्यों की बीच शक्तियों का वितरण। तो इस तरह से इसमें आंसर तो डी दे दिया। तो केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का वितरण। अगर हम संघात्मक शासन प्रणाली की बात करें तो केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का वितरण संघात्मक शासन प्रणाली की विशेषता है। लेकिन 2021 में जो क्वेश्चन आया हुआ है इसको थोड़ा सा घुमा दिया है कि संघ की कार्य विधायिका में संगठक इकाइयों के निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं, अर्थात संघ की विधायिका में भी राज्य के जो लोगों का सेपरेशन ऑफ पावर एक तरह से देखा जाए तो, ठीक है, कि उनका भी जो है कि अधिकार या उनका भी पार्टिसिपेशन अर्थात भागीदारी होती है। और यहाँ उत्तर भी दिया है कि कोई राज्य संघात्मक है अथवा एकात्मक या संविधान द्वारा संघ और राज्यों के मध्य शक्तियों के विभाजन के आधार पर जाना जाता है। यदि संघ एवं राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन है तो उस राज्य को संघीय राज्य कहा जाता है। अब भारत का संविधान परिसंघ है क्योंकि केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का वितरण किया गया है। तो हम आंसर नहीं देख रहे हैं, हम देख रहे हैं क्वेश्चन कि ये क्वेश्चन 2021 में भी पूछा और ये 1994 का भी क्वेश्चन है, ठीक है। फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब आते हैं संवैधानिक सरकार। ये 2021 का क्वेश्चन 94 सेट ए। तो संवैधानिक सरकार का आशय क्या है? तो किसी राष्ट्र की परिसंघीय संरचना वाली एक प्रतिनिधि सरकार, कोई सरकार जिसके प्रमुख के नाम या प्रमुख के पास नामात्र की शक्तियां हो, और कोई सरकार जिसके प्रमुख के पास वास्तविक शक्तियां, और कोई सरकार जो संविधान की सीमाओं से परिबद्ध हो। तो इसमें ऑप्शन भी दिया था। और इसी तरह से ज़्यादा पीछे नहीं जा, न जाते हुए 2020 का अगर जीएस pre का क्वेश्चन उठाएंगे आप और सेट डी क्वेश्चन नंबर 57 अगर उठाएंगे आप यूपीपीसीएस अरे UPSC का 2020 का, तो वहाँ पूछा हुआ है संवैधानिक सरकार, और यहाँ भी पूछा है संवैधानिक सरकार से आशय क्या है। तो इसमें भी होगा सीमित सरकार, बहुदलीय सरकार, लोकप्रिय सरकार, विधानमंडल द्वारा सरकार। तो उत्तर तो सबको पता ही होगा, सीमित सरकार। उसी तरह से ये क्वेश्चन फिर से रिपीट किया, 2020 में भी पूछा, 2021 में भी पूछा है।
ठीक है, तो UPSC क्वेश्चन रिपीट करता है। ठीक है, अब चलते हैं आगे कि भारत में संपत्ति के अधिकार की क्या स्थिति है। अब देखिए, संपत्ति के अधिकार का क्वेश्चन कई बार पूछ चुका है, ठीक है, घुमा घुमा के, लेकिन थीम उसका वही रहता है, संपत्ति के अधिकार की क्या स्थिति है। तो 2021 में ये क्वेश्चन आया 92 सेट ए। अब देखिए, ये ऑप्शन यह विधिक अधिकार है जो केवल नागरिकों को प्राप्त है, यह विधिक अधिकार है जो किसी भी व्यक्ति को प्राप्त है, यह मूल अधिकार है जो केवल नागरिकों को प्राप्त है, यह ना तो मूल अधिकार है ना विधिक अधिकार है। अब हम देखते हैं ये कब पूछा हुआ, 2005 में पूछा हुआ है कि अनुच्छेद 301 संपत्ति के अधिकार से संबंध है। संपत्ति का अधिकार एक विधिक अधिकार है, किंतु यह मूल अधिकार नहीं है। अब भारत के संविधान के संविधान में अनुच्छेद 300 का क उस समय केंद्र में कांग्रेस सरकार चौवालीसवां संविधान संशोधन से अंतः स्थापित किया गया था। तो इस तरह से इसको घुमा के पूछा हुआ है कि संपत्ति संपत्ति का अधिकार एक विधिक अधिकार है, किंतु यह मूल अधिकार नहीं है। और संप तो इसी तरह से संपत्ति एक विधिक अधिकार है जो किसी भी व्यक्ति को प्राप्त है। ठीक है, तो ये थोड़ा सा ट्विस्ट करके इसको पूछा गया है, लेकिन ये भी रिपीटेड क्वेश्चन। ठीक है, नेक्स्ट, अब हम आते हैं 26 जनवरी 1950 को भारत की वास्तविक संवैधानिक स्थिति क्या थी। ये क्वेश्चन 2021 में आया और, और आंसर है लोकतंत्रात्मक गणराज्य, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य और संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्म पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य। ठीक है, तो अब हम आते हैं रिपीट क्वेश्चन में। पिछली बार क्या पूछा था, ये यूपी पीसीएस का पूछा हुआ क्वेश्चन है कि भारतीय गणतंत्र, भारतीय गणतंत्र की 26 जनवरी 1950 को सही संवैधानिक वस्तु स्थिति क्या थी जब संविधान लागू किया गया था। ठीक है, तो इन्होंने आंसर माना संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य। ठीक है, तो इस तरह से यूपी पीसीएस से भी क्वेश्चन जो है कि इन्होंने उठा लिया है और ये हम कह सकते हैं एक तरह से। ठीक है, फिर चलते हैं नेक्स्ट। तो इस तरह से आपने देखा कि UPSC क्वेश्चन रिपीट करती है, कम से कम 6-7 क्वेश्चन जो है कि रिपीट हुए हैं और बहुत ही ये महत्व रखता है कि 6-7 क्वेश्चन रिपीट हुए हैं। धन्यवाद।